ओके, तो आज हम लोग बात करेंगे C R R cash reserve ratio, S L R statutory liquidity ratio और उनका अगर SLR और CRR में DIFFERENCE क्या है उनके बारे उसके बारे में, ठीक है। सबसे पहले शुरू करते हैं CRR के बारे में। CRR का फुल फॉर्म होता है Cash Reserve Ratio. ये एक रिजर्व है, मतलब एक ऐसा चीज़ है जिसको RBI के साथ हमेशा उसको रिजर्व रखना पड़ता है, मतलब उसको छू छा नहीं सकता है, ठीक है। CRR एक परसेंटेज होता है जो मान लेते हैं कुछ पैसा एक एक कमर्शियल बैंक में मान लेते हैं हज़ार रुपया जमा हुआ, ठीक है। अब RBI किया हुआ है दस परसेंट CRR, इसका मतलब क्या हुआ, सौ रुपया उसको RBI के साथ जमा करके रखना है, ठीक है। RBI के साथ उसको हमेशा जमा करके रखना है। अब ये पैसा जो जमा हुआ RBI के साथ उसका बैंक इस्तेमाल नहीं कर सकता है, ठीक है। उसका अभी कोई इस्तेमाल नहीं कर सकता है, ना ही वो उसका पैसा को उधारी दे सकता है, लैंड लोन दे सकता है, ना ही कुछ नहीं कर सकता है उसका, ठीक है। वो हमेशा RBI के साथ अभी रहेगा, ठीक है, जब तक RBI ना चाहे उसको देना तब तक, ठीक है। अब ये है एक ऐसा टूल है, एक ऐसा हथियार है जिससे RBI देखता है कि भारत में, भारत का जो इकोनॉमी है उसमें ज़्यादा मनी नहीं पहुंच जाए, उसमें ज़्यादा करेंसी का फ्लो नहीं हो जाए। अगर ज़्यादा करेंसी का फ्लो होगा तो क्या होगा, इससे इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, ठीक है। तो वो उससे एक ऐसा एक ऐसा टूल है, एक ऐसा हथियार है जिससे देखता है कि पैसा का फ्लो जो है वो पैसा का फ्लो ज़्यादा बढ़ नहीं जाए और उसको रेगुलेट कर सकता है, ठीक है। तो अगर RBI को लगा कि हाँ मनी भारत में कम हो रहा है, मनी का सप्लाई कम हो रहा है, तो वो क्या करेगा, CRR जो रेट है उसको कम कर देगा। इसका मतलब क्या हुआ, अगर हज़ार रुपया था और उसको सौ रुपया रखना पड़ता तो अब अस्सी रुपया मान लेते हैं अगर रखना पड़ेगा तो उसके पास क्या होगा, नौ सौ बीस टका हो जाएगा, ठीक है। नौ सौ बीस रुपया हो जाएगा वो, जिससे वो अपना लोन दे सकता है और भी बहुत कुछ कर सकता है। तो इसके पास क्या होगा, कमर्शियल बैंक के पास लेंडिंग पावर जो है, लोन देने का क्षमता जो है वो बढ़ जाएगा, जिससे कि इकोनॉमी में मनी सप्लाई बेटर हो जाएगा, ठीक है। और अगर RBI सोचेगा कि हमको मनी सप्लाई ज़्यादा करना है, कम करना है, तो CRR को बढ़ा दो, ठीक है। तो कॉमन सा बात है, CRR को अगर बढ़ाना है, CRR अगर बढ़ा तो मनी सप्लाई कम होगा, ठीक है। और अगर मनी सप्लाई को ज़्यादा करना है तो CRR को घटा दो, ठीक है। अब बात करते हैं SLR को। SLR का फुल फॉर्म होता है Statutory Liquidity Ratio. ये एक तरह का ये एक तरह का नेट टाइम और डिमांड लायबिलिटीज़ है जो कि बैंक के साथ ही रहता है। मतलब कमर्शियल बैंक अगर कोई है तो SLR जो है वो कमर्शियल बैंक के साथ ही रहेगा। वो कुछ भी रूप में रख सकता है, पैसे के रूप में रख सकता है, चाहे सोने के रूप में रख सकता है, किसी भी तरह, ठीक है। इस ये रखने का मेन मकसद क्या है, ये रखने का मेन मकसद है कि जो बैंक है उसका क्रेडिट फैसिलिटी जो है वो अपना ज़्यादा नहीं बढ़ाए दे और कुछ लिमिट भरी रहे, ठीक है। मतलब बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा दे, एक्सेस नहीं बढ़ा दे, जिससे कि इसका कस्टमर सारा इसका पैसा को अपना अपना अगर सारा पैसा वो लो उधारी दे देगा तो अगर जो पैसा लेने के लिए आएगा, उससे डिपॉजिट जो किया है वो अगर लेने के लिए आएगा तो उसके पास पैसा नहीं बचेगा। इसलिए SLR जो है वो रखा जाता है ताकि उसके पास कुछ पैसा हो जो अगर कोई भी आए, कस्टमर आए उसके पास पैसा मांगने के लिए तो SLR से वो अपना पैसा निकाल के उसको दे सके, ठीक है। तो इसलिए SLR को रखा जाता है, ठीक है।
अब टाइम लाइबिलिटीज़ मतलब जो अभी हम लोग यहाँ पढ़े टाइम लाइबिलिटी, इसका मतलब हो गया कि जो पैसा वो अपना कस्टमर्स को देगा जब वो कस्टमर्स डिमांड करेगा। फॉर एग्जांपल अगर पाँच सौ रुपया सबको डिपॉजिट किया है और उसके पास कुछ पैसा ही नहीं है, वो सारा पैसा को उधार दे दिया, तो जो डिमांड जो अपना पैसा लेने आएगा उसके पास तो पैसा बचेगा नहीं, तो इसलिए उसके पास SLR रखना ज़रूरी है ताकि कुछ पैसा उसके पास रहे, जब अगर कोई मांगने आए तो वो अपना पैसा उसको निकाल के दे सके, ठीक है। अब बात करते हैं CRR और SLR के बीच में डिफरेंस के बारे में। तो CRR एक ऐसा परसेंटेज है जिसको RBI के साथ रखा जाता है कैश के रूप में, मतलब पैसा के रूप में वो अपना CRR जो है वो RBI के साथ रहता है। लेकिन SLR के मामले में क्या है, वो किसी भी तरह रह सकता है, मतलब टाइम एंड डिमांड लाइबिलिटीज़, मतलब आप कुछ समय पे हमको हमसे पैसा मांग लीजिए या डिमांड करने पर आप हमसे पैसा मांगिए, जो कि कस्टमर के कस्टमर के साथ होता है, ठीक है। अगला क्या है, CRR जो है वो कैश के रूप में रहेगा, लेकिन SLR गोल्ड के रूप में रह सकता है, क्योंकि अगर कोई आदमी आया मांगने के लिए तो वो अपना गोल्ड बेच के पैसा ले सकता है और वो अपना पैसा उसको दे सकता है, ठीक है। फिर जो गवर्नमेंट अपना सिक्योरिटीज़ अप्रूव किया उसमें ये अपना SLR रख सकता है या फिर पैसे के रूप में रख सकता है, कैश के रूप में रख सकता है। CRR जो है वो देखता है कि इकोनॉमी में मनी का फ्लो जो है वो उसको रेगुलेट करता है, देखता है ज़्यादा ऊपर नीचे ना हो जाए, जबकि SLR देखता है कि बैंक जो है वो दिवालिया ना घोषित हो जाए, ठीक है, ताकि SLR रखो और जब भी कस्टमर्स आए तो उसको पैसा मांगने के लिए तो उसको पैसा दे दो। CRR जो है वो RBI रखता है, लेकिन SLR जो है वो RBI नहीं रखता है, बल्कि कमर्शियल बैंक खुद अपने साथ रखता है, ठीक है। भारत का जो इकोनॉमी का जो लिक्विडिटी है, मतलब फ्लो ऑफ कैश, वो जो कैश का फ्लो है उसको CRR अपना रेगुलेट करता है, लेकिन SLR देखता है कि भारत में जो जो इकोनॉमी में क्रेडिट ग्रोथ है, मतलब जो देने की क्षमता, पैसे देने की क्षमता, उसको SLR गवर्न करता है, ठीक है। CRR जो है वो एक कैश कंपोनेंट है जो कि बैंक रखता है RBI के साथ, लेकिन SLR जैसे हम बताएँ कैश के रूप में, गोल्ड के रूप में, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ के रूप में किसी भी तरह रख सकता है, ठीक है। उसके बाद CRR जो है वो CRR के थ्रू RBI क्या करता है, देखता है कि ज़्यादा मनी फ्लो नहीं हो जाए, ठीक है। और SLR के थ्रू देखता है कि ज़्यादा अगर डिमांड हो जाएगा, अगर मान लेते हैं कि सारा जो कस्टमर से जो अपना पैसा डिपॉजिट किया वो मांगने आ जाए, तो SLR के थ्रू देखता है कि वो बैंक दिवालिया ना घोषित हो जाए, ठीक है। तो ऐसे हम लोग समझ गए SLR CRR क्या है, Cash Reserve Ratio क्या है, Statutory Liquidity Ratio क्या है, दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो यहाँ तक तो समझ में आ गया, आई थिंक बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा आप लोगों को। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, इस पर कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you very much.